नमस्कार दोस्तों, आज फिर आपके साथ उपस्थित हैं एक और नई कहानी लेके। और आज की जो कहानी है वो mumbai माफिया के बहुत ही इंपॉर्टेंट पर्सन की है। और इस कहानी को सुनने के लिए आप लोगों ने बहुत दिनों से रिक्वेस्ट भेज रहे थे और तो आज उसका वो दिन है, आज उसकी कहानी का दिन है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। आज की जो कहानी है वो मेरे को दोबारा से रिकॉर्ड करनी पड़ रही है। उसके पीछे रीज़न है कि कुछ दिन पहले हमने एक पोस्ट डाली थी mowgli Productions के चैनल पे कि tiger memon के ऊपर हम स्टोरी करने वाले हैं। तो उस पर एक कमेंट आया था लखविंदर सिंह का और उन्होंने एक लिंक दिया था जिसमें tiger memon की स्टोरी थी। हमारी स्टोरी ऑलरेडी रिकॉर्डेड थी तो हमने उसको रोका। पहले हमने वो लिंक पे वो स्टोरी देखी और वो क्राइम तक पे जो शम्स ताहिर खान हैं उन्होंने वो कहानी सुनाई थी। तो मेरे को ये श्योर करना था कि वो स्टोरी जो सुना रहे हैं शम्स ताहिर खान वो हमारी स्टोरी से मिलती हुई है या नहीं है, या हमारे facts बेटर हैं या उनके facts बेटर हैं। दूसरी तरफ ये जो tiger memon की स्टोरी है जो हम आज आपको सुनाएंगे वो हमारे life of mafia series के एक एपिसोड की भी कहानी थी। खैर life of mafia आ नहीं पाई क्योंकि life of mafia में जो पहले के चार एपिसोड थे वो chhota shakeel के ऊपर थे, उसके बाद फिर अबू सलीम और tiger memon की बारी आनी थी। तो आज की जो कहानी है वो tiger memon के हमारे life of mafia episode की कहानी है जो पूरी और पूरी facts के ऊपर बेसिस है। और दूसरी तरफ मैं एक दो चीज़ें और बताऊंगा जो लखविंदर सिंह ने हमें लिंक दिया तो उसमें कुछ facts की बात की गई थी, उसमें एक किस्सों की बात कही गई थी और वो हम उसमें भी मैं काउंटर करूंगा कि वो सच थे या झूठ थे। तो सबसे पहले कहानी सुनाने से पहले tiger memon का नाम जान लेते हैं कि असली नाम क्या था। Tiger memon का असली नाम था Ibrahim Mushtaq Abdul Razzaq Memon और ख़ासकर ये mumbai में पैदा हुआ, mumbai में ही पढ़ा लिखा और बड़ा हुआ। दूसरी तरफ आप इसको कह सकते हैं कि ये असली मुंबईकर, क्योंकि mumbai में जितने लोग पैदा होते हैं और बड़े होते हैं, पढ़ाई लिखाई करते करते हैं, वो अपने आप को मुंबईकर कहलाते हैं। और जो शुरू शुरू का जो इनका निवास स्थान था, tiger memon का जो निवास स्थान था शुरू का, वो था मोहम्मद अली रोड पे। और एक कहानी में ये किस्सा बताया गया था जो लखविंदर सिंह ने जो मेरे को लिंक दिया था कि उसमें किस्सा बताया था कि फादर जो थे tiger memon के वो एक प्रोफेशनल क्रिकेटर थे। खैर हमें इस चीज़ की कहीं कोई पता नहीं चला कि उसके फादर क्रिकेटर थे या नहीं थे, लेकिन ये बात बिल्कुल सच है कि उसके फादर tiger memon के जो फादर थे वो मैकेनिकल इंजीनियर थे और उनकी एक वर्कशॉप हुआ करती थी जिस पे वो काम करते थे।
और ये बात जो है yakub memon ने भी अपने एक, जब हिंदुस्तान yakub memon आया था तो उसमें भी ये बताया था yakub memon ने कि मेरे फादर जो हैं वो मैकेनिकल इंजीनियर हैं और उनकी एक वर्कशॉप हुआ करती थी। दूसरी तरफ tiger memon की कहते हैं कि वो ज़्यादा कुछ खास पढ़ा लिखा नहीं था और वो जो था टेंथ क्लास तक पढ़ा हुआ था। और जो उसने सबसे पहले अपनी नौकरी की वो नौकरी की मेमन कोऑपरेटिव सोसाइटी में एज क्लर्क की। तो जो क्लर्क की नौकरी थी वो मेमन कोऑपरेटिव सोसाइटी में tiger memon ने की और तीन चार साल तक उसने वो मेमन कोऑपरेटिव बैंक में नौकरी करता रहा। दूसरी तरफ लखविंदर सिंह ने जो मेरे को लिंक दिया था कहानी का दूसरे एंकर का, उसमें ये कहा गया था कि जो नौकरी छोड़ी tiger memon ने और जो वहाँ पे नौकरी की वो पियोन की नौकरी की, जबकि yakub memon ने भी अपने कन्फेशन में ये बताया है कि उसने क्लर्क की नौकरी की। अब मुझे नहीं पता कि क्लर्क और पियोन सेम होते हैं, मेरे को तो नहीं लगता कि क्लर्क और पियोन सेम होते हैं। तो आगे बढ़ते हैं और उस कहानी में ये भी बताया था जो लखविंदर सिंह ने मुझे को लिंक दिया था कि उसमें जो है जो नौकरी छोड़ने का कारण था वो ये था कि उसने वहाँ के मैनेजर को मारपीट करी थी, क्या उसके बाद उसके बाद नौकरी छोड़ी गई। खैर हमें इस पे मैं कुछ नहीं कह सकता कि मारपिटाई हुई थी या नहीं हुई थी, क्योंकि हमारी रिसर्च में ये कहीं सामने नहीं आया है। हो सकता है कि हमारी रिसर्च कहीं अधूरी रह गई हो इस चीज़ पे। और आगे बढ़ते हैं तो जब इसने नौकरी छोड़ी कोऑपरेटिव बैंक से, मेमन कोऑपरेटिव बैंक से तीन चार साल के बाद, तो ये मनीष मार्केट में पहुंचा। अब मनीष मार्केट एक ऐसी जगह है जहाँ पे स्मगलर्स का हब हुआ करता था सेवेंटीज़, एटीज़ और नाइन्टीज़ में, क्योंकि उस समय हमारे यहाँ जो है इंपोर्ट ड्यूटी बहुत थी। तो स्मगलिंग में चाहे वो सिल्वर का स्मगलिंग हो, गोल्ड की स्मगलिंग हो या इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की स्मगलिंग हो, उस सब में बहुत पैसा हुआ करता था। तो टाइगर को भी बहुत पैसा कमाना था, परिवार बड़ा था, सब कुछ बड़ा था और उसे भी ऐशो आराम चाहिए थे। तो उसने भी मनीष मार्केट में जो है कहते हैं कि स्मगलिंग की शुरुआत की। और स्मगलिंग में रहने वाला व्यक्ति जो कहते हैं वो, वो था मोहम्मद दौसा, जिसको लोग प्यार से मैं कहूँगा मुस्तफ़ा मजनू भी कहते हैं। खैर उसका नाम मुस्तफ़ा मजनू क्यों पड़ा, जिस दिन मुस्तफ़ा दोसा की स्टोरी करेंगे तो बताएंगे कि कैसे उसका मुस्तफ़ा मजनू नाम पड़ा। मुस्तफ़ा मजनू जो था वो एक स्मगलर था और कहा जाता था कि वो बहुत ही क्लोज था आपके दाऊद इब्राहिम के। और ये जितने भी स्मगलर्स होते हैं वो जो हैं उनके अपने एक पोर्ट्स डेजिग्नेटेड होते हैं जहाँ पे ये अपना माल उतारा करते हैं। तो जैसे मुस्तफ़ा दोसा हो गया, दाऊद इब्राहिम हो गया, और भी बहुत सारे लोग हो गए जो उस समय स्मगलिंग किया करते थे गोल्ड की, सिल्वर की और इलेक्ट्रॉनिक गुड्स की। तो उनके अपने डेजिग्नेटेड पोर्ट्स होते थे। पोर्ट से मेरा मतलब है कि वो छोटे-छोटे स्थान होते थे जहाँ पे मछुआरे अपनी बोट्स लाया करते थे। गांव के किनारे, समुद्र की बेल्ट बहुत लंबी होती है तो हर जगह पुलिस नहीं हो सकती, हर जगह कस्टम नहीं हो सकता, तो बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स होते हैं जहाँ पे चुपचाप अपना माल उतारा करते थे। और ऐसे ही मुस्तफ़ा दोसा के भी अपने कुछ पोर्ट्स थे। तो मुस्तफ़ा दोसा कहते हैं कहते हैं कि मुस्तफ़ा दोसा उसको स्मगलिंग में लेके आया और उसके साथ जो है काफ़ी business भी उसने किया। इसी बीच में tiger memon जो है dubai जाना आना जाना शुरू करता है स्मगलिंग के काम के लिए, क्योंकि उस समय जो गोल्ड का और सिल्वर का, इलेक्ट्रॉनिक्स का जो business होता था, स्मगलिंग जो होती थी वो dubai और और मिडिल ईस्ट के कंट्रीज से होती थी, प्लस हांगकांग से होती थी, क्योंकि वहाँ पे सामान सस्ता था तो और वो इंडिया लाया करते थे, उस पर कस्टम ड्यूटी चुराते थे, उससे पैसा कमाते थे। तो dubai में इसकी मुलाकात tiger memon की होती है taufiq jaliawala से। taufiq jaliawala भी एक स्मगलर था और वो स्मगलर तो था ही, साथ ही साथ isi का एजेंट भी था। और उसको tiger memon के अंदर कुछ खूबियाँ दिखती हैं, अच्छाई दिखती है। अपने ही क्रिमिनल business में भी कहते हैं कि लोग उसको बेटर प्रोफेशनल देखते थे, तो taufiq jaliawala उसको अपने साथ मिला लेता है और उसको अपना सामान, क्योंकि जितने भी स्मगलर्स होते हैं जिनके मैंने अभी बताया पोर्ट डेजिग्नेटेड होते हैं, अपने एरिया डेजिग्नेटेड होते हैं, तो ये वहाँ पे सामान उतारते हैं और जो बड़ा स्मगलर होता है उनको सामान उतारने का, पहुँचाने का पैसा देता है, यानी कि आप कह सकते हैं कोरियर का पैसा देता है। मतलब कोरियर आप समझ लीजिए कि एक स्थान से ले जान, सामान को ले जाने वाले को कोरियर कहते हैं दूसरी भाषा में भी और आम भाषा में भी। तो taufiq jaliawala के लिए इसने काम करना शुरू किया और taufiq jaliawala का जो सामान होता था वो इंडिया में स्मगल करके सामान बेच के और जो पैसा आता था उसमें इसका प्रॉफिट होता था। taufiq jaliawala के बहुत क्लोज़ आया और काफ़ी क्लोज़ आने के साथ साथ जो है business और इसने अपना एक्सपेंड किया। इसी बीच में जैसे जो हर एक गैंगस्टर दूसरे गैंगस्टर को जानता है, पहचानता है और एक दूसरे के पोर्ट्स में को इस्तेमाल भी करते हैं। अब जैसे tiger memon है, उसको कुछ सामान उतारना है और उसको लगता है कि नहीं मेरे जो एरिया है उस जगह पे मैं फंस सकता हूँ, तो वो मोहम्मद दोसा का एरिया इस्तेमाल कर लेगा और दाऊद इब्राहिम को जानता है तो दाऊद इब्राहिम जहाँ माल उतारता है वहाँ का एरिया इस्तेमाल कर लेगा। तो ऐसे ही एक किस्सा है कि ये जो पार्टियाँ होती हैं, जो जैसे फिल्म, हमारी फिल्म इंडस्ट्री में पार्टीज़ होती हैं तो हर प्रोड्यूसर, हर डायरेक्टर, एक्टर ज़्यादातर पहुँचने की कोशिश करते हैं एक कर्टसी में। ऐसी ही एक पार्टी का पिक्चर है जो कहते हैं कि dubai का है और कुछ लोग कहते हैं कि mumbai का है। इसमें आप अनीस इब्राहिम, छोटा राजन और tiger memon साथ दिख रहे हैं। तो ये मैं कह सकता हूँ कि ये जो फोटोग्राफ है वो 93 बॉम्ब ब्लास्ट से पहले का है, क्योंकि इस फोटो में छोटा राजन दिख रहा है, क्योंकि 94 के आसपास छोटा राजन अलग हो गया था। तो अगर जब तक छोटा राजन इसमें दिख रहा है तो ये बिफोर 93 बॉम्ब ब्लास्ट का फोटोग्राफ है जो इस समय आप स्क्रीन पे भी देख रहे हैं। तो इसमें आ, आ, इसके बाद जो है 92 दिसंबर अगर मैं गलत नहीं हूँ और 93 जनवरी के आसपास अगर मैं करेक्ट हूँ तो mumbai में राइट होते हैं, यानी कि बलवे होते हैं, जिसको कम्युनल बलवा कहा गया, कम्युनल राइट कहा गया। और उसमें जो है इसका बहुत सारा सामान, यानी कि इसका जो दुकान थी, जो इसका ऑफिस था tiger memon का, वो जला दिया जाता है। अब जला देने के बाद जो है आ, ये बहुत गुस्सा होता है और ये अपने dubai चला जाता है। dubai में इसका घर होता है, वहाँ रहता है। और ये एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ कि tiger memon को कहा जाता था कि वो बहुत ही कट्टर मुसलमान था, उसकी जो सोच थी वो बहुत कट्टरों कट्टर मुसलमान वाली थी। तो इस वजह से जो taufiq jaliawala था, और हमेशा isi क्या करती है कि हिंदुस्तान में वो मुस्लिम्स को ये दिखाने की कोशिश करती है कि ये isi जो है इंडिया में जो मुस्लिम्स हैं वो ये दिखाती है कि बड़े ही कमज़ोर हैं, उनके ऊपर अत्याचार हो रहा है और, और गवर्नमेंट जो है उनको किसी तरह की क्या कहते हैं कि जो ज़रूरत की सामान है वो नहीं दे रही हैं, एक अच्छा दर्जा नहीं दे रही हैं। ये सब चीज़ें जो हैं isi जो हैं हिंदुस्तान के मुसलमानों को एक तरीके से कन्वे करती है। तो उसी का शिकार भी tiger memon हुआ। इस तरीके से हुआ जो taufiq jaliawala था, जो isi एजेंट था, वो उसके कट्टर सोच को, tiger memon की कट्टर सोच को फ़ायदा उठाता है और कहता है कि भाई देखो तुम्हारे यहाँ बाबरी मस्जिद दहा दी गई, तुम्हारे यहाँ मुसलमान जो है अच्छे ओहदे पे नहीं हैं और उसका इस्तेमाल किया जाता है, वो बहुत निचले तबके का है, उसको डराते हैं, धमकाते हैं। अगर बाबरी मस्जिद तोड़ दी गई तो सोचो कि पूरे मुसलमानों को हिंदुस्तान से निकल जाए, निकाल दिया जाएगा। ऐसा कुछ कहते हैं कि taufiq jaliawala ने उसकी सोच का फ़ायदा उठाया और एक मीटिंग हुई dubai में, और वो मीटिंग हुई, taufiq jaliawala उसमें था, कैप्टन सरवर जिसको, जिसका दूसरा नाम भी है उस्मान, ये isi ऑफिशियल है। ये लोग वहाँ पे बैठ के एक मीटिंग की और ये डिसाइड हुआ कि बॉम्बे में एक ब्लास्ट किया जाएगा और बदला लिया जाएगा मुसलमानों की तरफ से, और उसमें tiger memon भी था। तो उस समय जो है अ, जो कुछ एरिया भी डिफाइन हुए कि इन इन एरिया में बॉम्ब ब्लास्ट होगा। और बॉम्ब ब्लास्ट से पहले बॉम्ब ब्लास्ट होता है और बॉम्ब ब्लास्ट से पहले एक व्यक्ति का नाम आता है, वो है, उसका नाम है हिलाल बेग। हिलाल बेग को ज़िम्मेदारी दी जाती है कि tiger memon के लड़कों को आप जो है ट्रेनिंग देंगे कि कैसे बॉम्ब बनाना है, कैसे बॉम्ब करना है, ब्लास्ट करना है, कैसे ट्रांसपोर्ट करना है। इसकी सारी ट्रेन, ट्रेनिंग जो है हिलाल बेग को दी गई। और हिलाल बेग जो है एक आतंकवादी संगठन से जुड़ा हुआ था और इसके लड़के जो हैं पीओ के जाते हैं। इसी बीच में ये जब तैयारी चल रही होती है और tiger memon इसमें अपने लड़कों को मोटिवेट कर रहा होता है कट्टरवाद सोच से, तो ये लोग जो है शायद 27 फरवरी या 11 मार्च के आसपास tiger memon की फैमिली जो है इंडिया छोड़ देती है, यानी कि mumbai छोड़ देती है। अब ये कैसे छोड़ती है ये मैं आपको बताता हूँ कि ये जो है एक फ़्लाइट बोर्ड करते हैं जो कि पीआईए की फ़्लाइट थी। पीआईए यानी pakistan इंटरनेशनल एयरलाइन की फ़्लाइट थी जो dubai जा रही थी mumbai से वाया karachi. तो ये उस फ़्लाइट पे बोर्ड करते हैं और जैसे ही फ़्लाइट जो है karachi लैंड करती है, वहाँ पे इनको इस tiger memon की फैमिली को उतार लिया जाता है। और वहाँ पे जो इनको उतारने वाला जो ऑफ, ऑफिसर होता है वो होता है आसिफ, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो उसका नाम था आसिफ, जो कि pakistan के isi और गवर्नमेंट ऑफिशियल था। और वहाँ से निकालने के बाद मतलब कि ये है कि स्टैंपिंग नहीं होती है इनके इंडियन पासपोर्ट पे, और ना ही उसके कि उनके किसी पासपोर्ट पे कस्टम चेक होता है, आई मीन इनका कोई ना सामान का कस्टम चेक होता है, और वो सीधे सीधे निकल जाते हैं। तो इससे ये समझिए कि जो taufiq jaliawala था वो कितना स्ट्रांग होल्ड isi में और गवर्नमेंट में रखता था कि tiger memon की फैमिली को बिना किसी सिक्योरिटी चेक के, बिना किसी कस्टम चेक के, बिना पासपोर्ट स्टैंपिंग के वो karachi में निकालता है और उसको वहाँ पे karachi के एक घर में ले जाता है। जो karachi का जो घर में ले जाया जाता है वो ले जाया जाता है आपका taufiq jaliawala के एक बंगलों में karachi में। अब जो ये इंडियन पासपोर्ट पे उस समय travel कर रहे थे tiger memon फैमिली, वो टाइगर आसिफ जो है वो सारे इंडियन पासपोर्ट कलेक्ट कर लेता है। अब कलेक्ट करने के बाद इनको जो है taufiq jaliawala के बंगलों में ले जाया जाता है, जो कि दुराजी कॉलोनी में था karachi में। एक एरिया है, अगर मैं गलत प्रोनाउंस नहीं कर रहा हूँ, दुराजी कॉलोनी karachi में, वहाँ पे इनको रखा जाता है और कुछ दिन रखने के बाद इनको वहाँ से भी शिफ्ट किया जाता है। और शिफ्ट करने के बाद इनको जिस हाउस में रखा जाता है, जिस आई मीन जिस एरिया में रखा जाता है karachi में, वो है गुलशन इकबाल करके एक कॉलोनी है और वो है ब्लॉक थर्टीन डी में। इसी बीच में जब ये 93 बॉम्ब ब्लास्ट हो जाता है, ये लोग karachi चले जाते हैं और यहाँ केस खुलने शुरू होते हैं, तो tiger memon बहुत ही मोस्ट वांटेड हो जाता है। अब जब मोस्ट वांटेड हो जाता है तो अब ये वापस हिंदुस्तान आ नहीं सकता और dubai भी travel करने में इसको प्रॉब्लम होती है। तो टाइगर जो है एक business स्टार्ट करता है taufiq jaliawala के साथ मिलके, और taufiq jaliawala के साथ मिलके कंस्ट्रक्शन का एक business स्टार्ट करता है। कहते हैं कि एक मदीना सिटी करके एक कंपनी है karachi में जो सबसे ज़्यादा कंस्ट्रक्शन का काम करती है, उसमें tiger memon और taufiq jaliawala की पार्टनरशिप हुआ करती थी। और इनका एक छोटा भाई, tiger memon का एक छोटा भाई याकूब, सॉरी अयूब मेमन, अयूब मेमन जो है ने अपना एक स्टार्ट किया business राइस का, जो राइस एक्सपोर्ट business था, जो वहाँ से pakistan से दूसरी जगह business एक्सपोर्ट करते हैं। तो ये जब तक taufiq jaliawala के ब्लॉक थर्टीन डी में रहे तब तक ये साथ में कंस्ट्रक्शन और चावल का business एक्सपोर्ट का करते रहे। इसी बीच में taufiq jaliawala से इनको अपना अलग भी होना था, क्योंकि बहुत दिनों तक किसी की मेहमान नवाजी नहीं कर सकते हैं, भले ही वो आपका कितना अच्छा दोस्त क्यों ना हो। तो तौफीक जो है टाइगर को एक प्लॉट खरीदवाता है जो कि होता है एक हज़ार स्क्वायर यार्ड का। एक हज़ार स्क्वायर यार्ड का जो घर होता है वो टाइगर की फैमिली जो वो प्लॉट है वो खरीदते हैं और उसको बिल्डअप करते हैं। और जो वो घर खरीदा जाता है वो खरीदा जाता है डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी karachi में। और उस समय जो उस प्लॉट का पैसा दिया गया था वो जो है साठ लाख रुपए पैसा उस ज़माने में दिया गया था। आई थिंक 93 के बॉम्ब ब्लास्ट के बाद बिटवीन 94 95 में शायद ये जगह खरीदी गई थी, तो साठ लाख रुपए उस समय दिए गए थे। तो सोचिए कितना बड़ा पैसे का इन्वॉल्वमेंट था बॉम्बे ब्लास्ट में, और कितना एक तरीके से आप ये भी कह सकते हैं कि किस तरीके से taufiq jaliawala ने और isi ने एक tiger memon को कट्टरवाद सोच के ऊपर इस्तेमाल करके उसको एक स्मगलर को एक क्रिमिनल बनाया। दूसरी तरफ एक और किस्सा मैं आपको बताता हूँ कि tiger memon जो है इस बात को बूस्ट भी करता था कि हाँ मैंने बॉम्ब ब्लास्ट किया है। मैं एक व्यक्ति का नाम लेना चाहूँगा, उस्मान मजीद। उस्मान मजीद जो है एमएलए कांग्रेस के रहे हैं, कांग्रेस पार्टी से एमएलए रहे हैं जम्मू कश्मीर में, और वो एमएलए बनने से एक मिलेट, एक आतंकवादी संगठन से जुड़े हुए थे और मिलिटेंट थे, यानी कि आतंकवादी थे। लेकिन बाद में उन्होंने आतंकवाद का रास्ता छोड़ा और मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में आए और उन्होंने कांग्रेस ज्वाइन करके उसके टिकट पे इलेक्शन लड़के एमएलए भी बने। और जिस ऑर्गेनाइजेशन से वो जुड़े हुए थे वो था जे के एस एल एफ। ये एक ऑर्गेनाइजेशन थी जो आतंकवादी ऑर्गेनाइजेशन कही गई थी। और उस्मान मजीद ये बताते हैं कि जब वो pakistan में ट्रेनिंग, पीओके में ट्रेनिंग करने जाया करते थे, तो वो ये देखते थे कि आ, कि उस्मान सॉरी हिलाल बेग जो कि इनका एक लीडर भी था उस्मान बेग का I mean J K S L F organisation का, वो tiger memon का बहुत अच्छा दोस्त बन गया क्योंकि हिलाल बेग ने ही tiger memon के लड़कों को ट्रेनिंग भी दी थी। तो उस्मान मजीद ने जो है मुलाकात हुई karachi में भी और पीओके में भी। तो इस समय मैं आपको एक फ़ोटो दिखा रहा हूँ स्क्रीन पे, इसमें जो बिल्कुल एक्सट्रीम लेफ्ट में आदमी जो खड़ा हुआ है स्टैंडिंग पोजीशन में, वो tiger memon है। ये फ़ोटो शायद आपने अभी तक कहीं नहीं देखी होगी। ये tiger memon की फ़ोटोग्राफ है जब ये आपके उस्मान मजीद karachi में 93 में आ, tiger memon से मिले थे। तो उस्मान मजीद ने शायद ये एक, एक न्यूज़ चैनल पे भी बताया था, अगर मैं गलत नहीं हूँ, कि tiger memon से पूछा था, अरे हिंदुस्तान में तो नाम हो रहा है कि दाऊद इब्राहिम ने ये 93 बॉम्ब ब्लास्ट किया। तो कहते हैं कि वो बड़ा बूस्टअप होके कहता था कि अरे दाऊद कौन है, दाऊद ये कर ही नहीं सकता है, ये काम मेरा है। तो उसकी कट्टरवाद सोच की वजह से उसने जो है इस 93 बॉम्ब ब्लास्ट को करने के बाद भी अपने आप को एक तरीके से बूस्टअप किया कि नहीं, जो किया मैंने किया सही किया। खैर अब तो टाइम बहुत बीत चुका है, yakub memon को भी इंडिया लाया गया और उसको फांसी हो गई। अब ये है कि 93 बॉम्ब ब्लास्ट हिंदुस्तान की ज़मीन पे, या आप कह लीजिए कि हिंदुस्तान के लिए बहुत बड़ा काला धब्बा है और ये अभी तक भी केस कह सकते हैं कि सॉल्व्ड है या अनसॉल्व्ड है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं आउट ऑफ रीच हैं, खासकर tiger memon जो कि मास्टरमाइंड है। और इसकी मैंने एक फ़ोटो आपको दिखाई जो कि उस्मान मजीद के साथ की 93 बॉम्ब ब्लास्ट के बाद की है, वो शायद आपने कभी नहीं देखी होगी। तो आज की जो कहानी है वो मेरी tiger memon के ऊपर थी और मैं उम्मीद करता हूँ कि ये औरों से अलग थी और बहुत ही facts के साथ थी, क्योंकि मैंने इसमें karachi कनेक्शन भी बताया है और बहुत सारी चीज़ें बताई हैं। तो लखविंदर सिंह जी, आपका कमेंट का हमें इंतज़ार रहेगा, क्योंकि आपने Story में आ, हमारे अपडेट दिया था कि ये Story जो है tiger memon की जो Story आप करने वाले हैं वो पहले आप एक दूसरे चैनल पे देख लें। तो उम्मीद करता हूँ कि ये Story पसंद आई होगी। मिलते हैं जल्दी एक दूसरे एपिसोड में, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूँ विराम।